नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल AMIT GS CENTER में। दोस्तों, आज की इस 1000 क्वेश्चन सीरीज़ के 11वें वीडियो में मैं लेकर आया हूं Static gk के महत्वपूर्ण क्वेश्चंस जो कि बार-बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और बाकी आने वाले एग्जाम्स में भी पूछे जाने की पूरी संभावना बनी रहती है। अगर इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। दोस्तों, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? तो यहाँ पर जो सही आंसर है दोस्तों, किसने की थी सिंधु सभ्यता की खोज? राय बहादुर दयाराम साहनी ने की थी। और यहाँ पर एक प्रश्न बनता है, इसकी खोज कब की गई थी? तो 1921 में की गई थी। ठीक है, कब की गई थी? 1921 में। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि सिंधु सभ्यता को एक और किस नाम से जाना जाता है? तो सिंधु सभ्यता को हड़प्पा सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि हड़प्पा सभ्यता जो थी वो सिंधु नदी के तट पर विकसित हुई थी, इसलिए इस हड़प्पा सभ्यता का नाम सिंधु सभ्यता भी पड़ गया। ठीक है, तो चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पे। किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है दोस्तों, किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है? तो ऑप्शन नंबर 3 जो है, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है। यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो ये बनता है कि ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप किस गोलार्ध में स्थित है? तो यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जो है कौन से गोलार्ध में स्थित, स्थित है दोस्तों? दक्षिणी गोलार्ध में स्थित है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। नीति आयोग की स्थापना कब की गई थी? तो यहाँ पर जो सही आंसर है दोस्तों, कब की गई थी? 1 जनवरी 2015 में की गई थी, इसलिए यहाँ ऑप्शन नंबर 1 सही है, 2015 में। ठीक है, अच्छा, नीति आयोग का जो फुल फॉर्म है वो क्या होगा? वो होगा national institute for transforming India. चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, भारत का आइंस्टीन कौन कहलाता है? तो यहाँ पर जो सही आंसर दोस्तों वो है नागार्जुन। ठीक है, नागार्जुन जो है भारत के आइंस्टीन कहलाते हैं। ठीक है, अच्छा, यहाँ पर एक प्रश्न और बनता है कि इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी थी जिसके कारण इनको, अ, भारत का आइंस्टीन कहते हैं? तो इन्होंने पुस्तक लिखी थी माध्यमिक सूत्र, जिसमें सापेक्षता का सिद्धांत प्रस्तुत किया था इन्होंने। ठीक है, अच्छा, यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि आइंस्टीन किस लिए प्रसिद्ध थे? तो आइंस्टीन जो है उन्होंने एक, अ, द्रव्यमान ऊर्जा समीकरण दिया था। क्या दिया था वो? ई बराबर, ई बराबर एम सी स्क्वायर दिया था। ठीक है, वो भी इसके लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, विश्व का सबसे अधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा है? तो यहाँ पर जो सही आंसर है दोस्तों, कौन सा है यहाँ पर सही आंसर? एशिया महाद्वीप है। ठीक है, यहाँ पर एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है, वो क्वेश्चन ये है कि एशिया जो महाद्वीप है यहाँ पर विश्व की कितनी परसेंट आबादी पाई जाती है? तो विश्व की यहाँ पर 60% आबादी एशिया महाद्वीप में पाई जाती है। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी? तो कोल इंडिया लिमिटेड की स्थापना हुई थी 1975 में, ठीक है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कोलकाता में और इसके इस समय एमडी जो है वो है अनिल कुमार। यहाँ से एक और प्रश्न इम्पोर्टेंट है, वो ये है कि ये किस प्रकार की कंपनी है? तो यह एक महारत्न कंपनी है, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यहाँ पर जो सही आंसर दोस्तों किससे लिया गया है? संयुक्त राज्य अमेरिका से लिया गया है, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर एक प्रश्न और बनता है कि जो मूल संविधान में कुल कितने मौलिक अधिकार थे? तो सेवन थे, ठीक है। और प्रेजेंट टाइम में कितने हैं? तो प्रेजेंट टाइम में छः हैं, ठीक है। वो छः क्यों हुए? क्योंकि जो संपत्ति का अधिकार था उसको चौवालीसवें संविधान संशोधन में हटा दिया गया था और उसको कानूनी अधिकार बना दिया गया था, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू हुआ था? तो यहाँ पे जो सही आंसर है दोस्तों, कब शुरू हुआ था? 1942 ईस्वी में, ठीक है। यहाँ से एक क्वेश्चन और बनता है कि इसको एक और किस नाम से जाना जाता है? तो इस क्रांति को अगस्त क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ये जो आंदोलन शुरू हुआ था भारत छोड़ो आंदोलन, ये 9 अगस्त 1942 को शुरू हुआ था और किसके आह्वान पे शुरू हुआ था? तो ये महात्मा गांधी जी के आह्वान पर शुरू हुआ था, ठीक है। अब चलते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न है, आसियान का मुख्यालय कहाँ है? तो यहाँ पर जो सही आंसर दोस्तों कहाँ पर है? जकार्ता में है, ठीक है। यहाँ से एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि जकार्ता कहाँ की राजधानी है? तो जकार्ता इंडोनेशिया की राजधानी है, ठीक है। अब यहाँ पर आसियान का फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। तो आसियान का फुल फॉर्म क्या है? Association of South East Asian nation, ठीक है। यहाँ कितने मेंबर हैं, यहाँ पे कितने देश यहाँ पे मेंबर हैं इसके? तो दस देश इसके मेंबर हैं, ठीक है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा कहा जाता है, किसको कहा जाता है? तो यहाँ पर जो सही आंसर दोस्तों किसको कहा जाता है? 180 अंश देशांतर को, ठीक है। ये जो 180 अंश देशांतर है यह प्रशांत महासागर के बीचों बीच 180 देशांतर पर खींची गई रेखा होती है, ठीक है, जो कि उत्तर से दक्षिण की तरफ खींची जाती है, ठीक है, और ये काल्पनिक रेखा होती है, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ कि ये क्वेश्चंस आपको अच्छे लगे होंगे और आपके लिए हेल्पफुल साबित होंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पर नए रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।